नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel health tips in Hindi में। दोस्तों, आज का हमारा वीडियो उन लोगों के लिए है जो अक्सर मुहासों की समस्या से दो चार होते रहते हैं। लेकिन प्लीज़ आप घबराएं मत, क्योंकि आज हम आपके लिए लाए हैं मुहासों को ठीक करने के कुछ घरेलू उपचार। लेकिन इस वीडियो को देखने से पहले प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप हमारी हर नई अपडेट से कनेक्ट होते रहे। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक व शेयर ज़रूर करें, ताकि और लोग भी इस जानकारी का लाभ उठा सकें। दोस्तों, मुहासों की समस्या से काफ़ी लोग परेशान हैं। यह तैलीय त्वचा वाले लोगों में ज़्यादा होते हैं। किशोरावस्था में मुहासे होना स्वाभाविक है, पर कई बार उस अवस्था को पार करने के बाद भी मुहासों की समस्या बरकरार रहती है। मुहासे त्वचा में होने वाली एक प्रकार की सूजन है, जो तब होती है जब त्वचा की तेल ग्रंथियां बैक्टीरिया से ग्रस्त हो जाती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि हम मुहासों को ठीक ना कर सके। कुछ घरेलू उपाय द्वारा हम मुहासों को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं फिर उन कुछ घरेलू उपचारों को जिनकी मदद से आप मुहासों की समस्या से राहत पा सकते हैं। नंबर एक, बर्फ़। आप इसे आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप मुहासों से छुटकारा पाना चाहते हैं तो बर्फ़ के कुछ छोटे टुकड़े लें और इसे अपने मुहासों पर लगाएं। इससे आपके मुहासे वाले भाग में रक्त का संचार तेजी से होता है। आप बर्फ़ के टुकड़ों को कपड़ों में लपेटकर मुहासों पर भी लगा सकते हैं। अगर आप इस प्रक्रिया में ज़्यादा ठंडा महसूस करते हैं तो कुछ प्रतीक्षा करके दोबारा इस प्रक्रिया का प्रयोग करें। नंबर दो, शहद। जो लोग खुद को स्वस्थ रखना चाहते हैं वह चीनी के विकल्प के तौर पर अपनी रसोई में शहद रखते हैं। अगर आपके घर में भी शहद है तो यह एक बेहतरीन प्रोडक्ट है जो Pimples पर तुरंत असर करता है। शहद में रुई के फाये डुबाकर मुहासों वाली त्वचा पर लगाएं। इसे आधे घंटे तक रखें और धो लें। अगर इसे गुनगुने पानी से धोया जाए तो ज़्यादा असर होता है। नंबर तीन, नींबू। सौंदर्य और स्वास्थ्य को बरकरार रखने में नींबू आपकी काफ़ी मदद करता है। मुहासों को ठीक करने में नींबू का अहम योगदान है, क्योंकि नींबू में विटामिन सी की काफ़ी मात्रा होती है और इसलिए इससे मुहासे काफ़ी जल्दी सूखते हैं। नींबू का रस निकालने के लिए केवल ताजे नींबू का ही प्रयोग करें। बोतल में बंद नींबू के रस में केमिकल पदार्थ होते हैं जो त्वचा के लिए हानिकारक हो सकते हैं। नंबर चार, भाप। जहाँ पर मुहासे हो वहाँ पर भाप देने से त्वचा के रोम छिद्र खुल जाते हैं। इससे त्वचा को सांस लेने में आसानी होती है। यह एक बेहतरीन प्रक्रिया है जिसकी वजह से त्वचा की सारी गंदगी और अतिरिक्त तेल जो कील मुहासों के रूप में चेहरे पर जमा होते हैं कम हो जाते हैं। इससे त्वचा के सारे संक्रमण भी ठीक हो जाते हैं। अगर इसका प्रयोग रोजाना किया जाए तो चेहरे के मुहासे आसानी से दूर हो सकते हैं। नंबर पाँच, एलोवेरा।
इसके पत्तों को मुहासे वाली जगह पर लगाने से मुहासे ठीक हो जाते हैं और साथ ही आप सुंदर भी दिखाई देते हैं। यह आपके चेहरे के रंग को निखारता है और चेहरे पर झुर्रियों की समस्या से भी छुटकारा दिलाता है। नंबर छः, नीम। इसकी पत्तियों को पीसकर इसका पेस्ट बना लें और इसे मुहासे वाले स्थान पर लगाएं। इससे आपके मुहासे कुछ दिनों में बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। यह एक गुणकारी औषधि है जो आपकी त्वचा पर निखार लाती है। नीम की जड़ को पीसकर मुहासों पर लगाने से भी मुहासों में आराम मिलता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ घरेलू उपचार जिनकी मदद से आप मुहासों की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, आपको ये कैसे लगे प्लीज़ मुझे कमेंट कर ज़रूर बताएं। हम आप तक ऐसी ही और बेहतरीन जानकारियाँ पहुँचा सके इसके लिए प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक व शेयर ज़रूर करें। हम आप तक जल्दी ही नई जानकारी के साथ पहुँचते हैं। तब तक आप अपना ध्यान रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।